हलो दोस्तों कैसे हो आप सब मेरा नाम है निशानतरोईला और आप देख रहे हैं आएंडे विल्स दोस्तों स्कोडा की जितनी भी गाड़िया इंडिया के अंदर आती है ना स्कोडा अपनी गाड़ियों में कुछ स्पेशल एडिशन जरूर लेके आता है अब जैसे ही स्कोडा की कोशेक की बात की जाए तो स्कोडा की कोशेक ने आपको मोंटे कारलो एडिशन देखने को मिला था वो एक गाड़ी काफी देखने में अच्छी लगती है प्रीमियम लगती है मोंटे कारलो एडिशन के साथ अब दोस्तों एक खबर ये भी आ रहे है स्कोडा की तरफ से जो स्कोडा की सलाविया है न वो भी आपको Monte Carlo Edition के अंदर देखने को मिल सकती है अब दोस्तों Monte Carlo Edition में आपको क्या-क्या मिल सकता है वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा अगर आपको वीडियो पसंद आये तो वीडियो को लाइक जरूर करना दोस्तों और वीडियो को एंड तक जरूर देखना तो जिससे कि आपको सारी जानकारी मिल सके अब दोस्तों आने वाले कुछ ही अफ्तों में बताया जा रहा है कि स्कोडा की तरफ से जो स्कोडा की सलाविया है वो Monte Carlo Edition के अंदर आपको देखने को मिलेगी इसके अंदर जो चेंजिज होंगे वो कोस्मेटिक चेंजिज देखने को मिल सकते हैं ज्यादा इसके अंदर चेंज नहीं होंगे साथे साथ मैं बता दो दोस्तों ये स्कोडा ने कंफर्म किया है कि जो Monte Carlo Edition है वो आपको दो कलर वेरियंट्स में देखने को मिलेगा जो कि आपको मिलेगा वाइट और रेड के अंदर क्योंकि कोशैक के अंदर भी हमें रेड कलर के अंदर वो देखने को मिला था आप दोस्तों जो Monte Carlo Edition है स्कोडा की सलाविया का वो आपको वाइट और रेड के अंदर मिलेगा और साते साते इसके अंदर कुछ फीचर्स ऐसे मिलेंगे जो आपको वो ब्लैक डाउट फीचर्स होंगे जैसे कि जो एक एलिमेट्स एड करेंगे गाड़ी के अंदर जैसे कि आप ग्रिल जो आपको मिलेगी वो ब्लैक कलर की मिल सकती है जो roof है वो आपको black color के मिल सकती है जो ORVM है वो भी आपको black color के अंदर मिल सकते है और दोस्तों जो की skoda की slavia की जो lettering होती है जो लिखा हुआ होता है skoda slavia वो भी आपको black color के अंदर मिल सकता है साथे साथ दोस्तों इसके markets में आपको skoda जो है Monte Carlo भी जो है Monte Carlo का logo भी front में आपको देखने को मिल सकता है दोस्तों इसके अंदर skoda जो है आपको एक alloy wheels का set भी provide करा सकती है आदोस्तों इसके अंदर बात की जाए features के मामले में आपको features इसके अंदर आपको इसके अंदर क्या क्या मिल सकता है तो इसके अंदर आपको मिल सकती है बाइसाब 10 इंचीज की infotainment system जो की fully digital instrumental cluster की साथ भी मिलेगी आपको जो इसकी जो गाड़ी है वो dual tone में आपको मिलेगी white और red की theme के अंदर आपको यह मिल सकती है काफी सारे और छोटे मोटे छोटे मोटे cosmetic changes आपको specially मिल सकते हैं skoda के slavia के अंदर अब under the hood की बात की जाया तो दोस्तों slavia के अंदर आपको दो engine option मिल जाते हैं एक 1 liter का petrol engine मिल जाता है और 1.5 liter का TSI petrol engine आपको इसके अंदर मिल जाता है transmission की बात की जाया तो दोस्तों यह गाड़ी आपको 6 speed manual और 6 speed torque converter automatic gearbox के साथ आपको यह मिल सकती है 7 speed का DSG unit piece के अंदर आपको Monte Carlo edition के अंदर आपको मिल सकता है तो दोस्तों यह जानकारी आपको कैसी लगी आप मेरे को comment section में जुरूर बताना बही मेरको तो काफी इंतजार है skoda की slavia के Monte Carlo edition का क्योंकि वो गाड़ी देखने में पहले से ही अच्छी है Monte Carlo edition में और भी जदा अच्छी हो जाएगी बस इस वीडियो में दोस्तों इतना ही था अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना चलो को सब्सक्राइब करना और बैल आइकन का बटन जरूर दबाना में बस दोस्तों मैं आपसे मिलता हूँ एक और interesting topic, interesting वीडियो के साथ अगले वीडियो में तब